क्या आप भी देश और दुनिया की खबरों से रह जाते हैं बेखबर? तो सब्सक्राइब कर लीजिए हमारे H T news channel को और बेल आइकॉन को दबाना मत भूलिएगा।
कांग्रेस पार्टी ने Hyderabad लोकसभा से समीर वलीउल्लाह को अपना उम्मीदवार बनाया है। Sameer Waliullah Hyderabad district Congress party के सदर हैं। Hyderabad लोकसभा से तीन बड़ी पार्टियों ने अपने उम्मीदवारों का ऐलान किया है। Hyderabad लोकसभा से बीजेपी ने डॉक्टर माधवी लता को उम्मीदवार बनाया है, जबकि मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन ने असदुद्दीन ओवैसी को फिर एक मरतबा मैदान में उतारा है। सियासी हलकों में ये बहस हो रही है कि Hyderabad लोकसभा में फिर एक मरतबा बीजेपी और मजलिस के दरमियान मुकाबला होगा या फिर मुकाबला सैरुखी होगा। सियासी हलकों में ये बहस भी हो रही है कि कांग्रेस ने क्या ताकतवर उम्मीदवार को मैदान में उतारा है या फिर एक कमज़ोर उम्मीदवार असदुद्दीन ओवैसी के मुकाबले खड़ा किया गया है। मुकाबला सैरुखी होगा या मुकाबला दोरुखी होगा या मुकाबला एक तरफा होगा। मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन सन उन्नीस सौ चौरासी से मुसलसल दस मरतबा Hyderabad लोकसभा में कामयाब होते आई है। अब देखना यह है कि दो हज़ार चौबीस में मजलिस कामयाबी कितनी मार्जिन से हासिल करती है और समीर वलीउल्लाह कितने वोट हासिल करते हैं। क्या समीर वलीउल्लाह असदुद्दीन ओवैसी को चैलेंज कर सकेंगे?